क्या कह रहा है देखते हैं। पहला सवाल इस वीडियो में हमारा 186 नंबर क्वेश्चन है, find the volume of the largest right circular cone that can be cut out from a cube whose edge is 9 centimetre. आपने क्या किया कि एक क्यूब लिया इस प्रकार से, मान लो एक कोई क्यूब है, आपने क्या किया इस क्यूब की क्यूब में से आपने एक कॉन को कट किया जिसका वॉल्यूम बड़े से बड़ा रखने की कोशिश की। अब क्यूब तो आप कोई भी काट सकते हो, कहीं से भी एक छोटा सा हिस्सा उठा के आपने क्यूब बना लिया, लेकिन सबसे बड़े से बड़ा क्यूब आपने काटा है, जितना बड़ा पॉसिबल है उतना आपने काटा है। तो बड़े से बड़ा क्यूब कैसा होगा दिखने में, तो वो कुछ इस प्रकार से होगा, जिसका जो बेस है, बेस जो है वो सर्कुलर शेप में होगा कुछ इस प्रकार से, और इसकी जो हाइट है बिल्कुल यहाँ पे आएगी एकदम इसके टॉप के ऊपर, जितनी हाइट इस कॉन की है, आ, इस क्यूब की है, एज लेंथ है, ठीक है, इस प्रकार से बनेगा। तो यहाँ पर आप देखोगे कि इसकी जो रेडियस आ रही है मेरे पास, इस कॉन की जो रेडियस आ रही है वो कितनी आ रही है, इस क्यूब की एज लेंथ की आधी आ रही है, है ना। तो क्यूब की एज लेंथ का आधा कर लूं अगर मैं, तो 9 का आधा कर लूं कितना आ जाएगा, नाइन बाई टू। ये मेरे पास क्या है, radius of this cube, radius of this cone sorry. इसके अलावा अगर हम बात करें हाइट की, तो हाइट कितनी होगी, तो हाइट उतनी ही होगी जितनी इस क्यूब का एज है। देखो जितनी हाइट ये है उतनी उतनी ये है, है ना। तो कितनी है आपके पास, एज है 9, तो हाइट कितनी होगी 9। चलो हाइट मिल गई, रेडियस मिल गई, तो वॉल्यूम निकालने में क्या समस्या है, फॉर्मूला लगाओ सिंपल सा, क्या होता है one by three into pi, यानी बाईस बटा सात into R square, nine by two का स्क्वायर कर लो कितना आएगा eighty one by four into pi R square into H, यहाँ पे लगा लो 9। इसको सॉल्व करना है, कैलकुलेट करना है, लगभग आंसर निकलेगा। सारे ऑप्शन आप देख सकते हो अप्रोक्सीमेशन में। तो 2 से काटें, अगर 2 बार में कट रहा है, 2 से अगर हम इसको काटते हैं तो ये 11 बार में कट रहा है, ठीक है। इसके अलावा 3 से अगर आप काट लो तो ये कट रहा है 3 बार में। 11 इंटू एक करोगे 11, यहाँ पे आएगा एक, 11 इंटू आठ एट्टी एट और 1 कितने हो गए 89, और ये 3 और है अभी तक, तो 3 से और गुणा और कर लो इसको, तो ये कितना आ जाएगा 3, यहाँ पे आ जाएगा 9 इंटू थ्री ट्वेंटी सेवन का 7, यहाँ पे आ जाएगा 2 8 इंटू थ्री ट्वेंटी फोर और 2 कितना हो गया 26। इसमें आपको 14 का डिवाइड लगाना है। देखो कहाँ तक चला गया, एक तो पूरा पूरा जा रहा है, 6 और 6 12 बचा, और 127 है, 9 बार में जा रहा है 126 तक, एक आगे चला गया, डिवाइड जा नहीं रहा है, पॉइंट लग गया, यानी 190 पॉइंट समथिंग कुछ आएगा। पूरा डिवाइड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि 190 पॉइंट समथिंग करके केवल एक ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन नंबर सी। आप चाहो तो पूरा डिवाइड भी कर सकते हो, ठीक है। तो क्या होगा हमारा आंसर इस सवाल में, option number C. I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ चुका है आपका। तो फिर से स्वागत है एक बार आपका Digital Tyari पे। एक सवाल हमने कर ही लिया इस वीडियो का। आगे के सवाल करने से पहले मेरा परिचय करा दूं, चेतन पारिक, किताब का परिचय करा दूं, RS Aggarwal, आपने थंबनेल के ऊपर देख लिया होगा। इंग्लिश वाला वर्जन चल रहा है, Volume and Surface Area हमारा चैप्टर चल रहा है, 25वां पार्ट हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है। शुरू कर भी चुके हैं, एक सवाल कर लिया है, आगे के सवाल अब हम करेंगे। चॉइस पार्ट अब तक आ चुके हैं, जरूर देख लेना, कोई भी पार्ट मिस मत करना और एक एक सवाल जरूर करते रहना साथ साथ में ट्राई। तो बढ़ते हैं इसी वीडियो के अंदर आगे वाले सवालों की ओर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो ये रहा हमारा अगला सवाल।
187 नंबर क्वेश्चन हमें कह रहा है कि a cone of height 7 centimetre and base radius 3 centimetre is carved from a rectangular block of wood 10 by 5 by 2 centimeter. The percentage of wood wasted is। आपने क्या किया कि आपके पास एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक था, यानी एक क्यूबॉइड था, आपके पास क्या था, एक क्यूबॉइड था इस प्रकार से। इस क्यूबॉइड की लेंथ कितनी है तो ये है 10, इसकी विड्थ कितनी है तो ये है 5, इसकी हाइट कितनी है तो ये है 2, है ना। ये आपको सब कुछ दे रखा है। आपने क्या किया, इसकी हेल्प से आपने कॉन बनाया। अब यूं तो है नहीं कि जब आपने कॉन बनाया तो सारा का सारा मटेरियल काम आ गया, कुछ पोर्शन तो वेस्ट हुआ ही होगा, कुछ पोर्शन इधर उधर चला गया होगा, कट गया होगा। तो जो पोर्शन कट हुआ है वो आपको फाइंड करना है। तो कैसे पता करेंगे, अगर मैं इसका वॉल्यूम निकाल लूँ, अगर मैं इसका भी वॉल्यूम निकाल लूँ, तो इसके वॉल्यूम में से इसका वॉल्यूम माइनस करने के बाद जो चीज़ मेरे पास बच के आएगी वही हमारा वेस्ट होगा, फिर उसका परसेंटेज पता कर लेंगे। तो पहले अगर मैं इसके वॉल्यूम की बात करूँ तो कितना होगा, ये 100 सेंटीमीटर क्यूब होगा। Length into width into height formula होता है, ठीक है। अगर इसके वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो ये आपके पास रेडियस 3 दे रखी है, हाइट दे रखी है 7 है, वॉल्यूम कितना होगा one by three into pi into R square into H, कितना 7। इसको सॉल्व करना है, 7 से 7 काट लो, इसको काट लो आप, ये कितनी बार में कट गया देखो 3 टाइम्स कट गया, इनका मल्टीप्लाई करो कितना आ गया 66। मतलब आपके पास 100 सेंटीमीटर क्यूब थे और आपने जब कॉन बनाया तो केवल 66 क्यूबिक सेंटीमीटर का ही कॉन बना था, यानी बीच में 44 सेंटीमीटर क्यूब वेस्ट हुआ है, वो कहीं पे चला गया। तो 44 सेंटीमीटर क्यूब किस पर हुआ, ये 100 के ऊपर हुआ। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए फिर से हम क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। 100 से मल्टीप्लाई करते ही हमें क्या मिल गया 44%। तो 44% वुड जो है हमारा वेस्ट हुआ, ठीक है। तो 44 हमारा करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन के अंदर गड़बड़ है, इसने 66 लिख दिया है, यानी जबकि 66 तो यूज हुआ है। आप पूरा कैलकुलेशन वापस से करके देख सकते हैं, चेक भी कर लेता हूं मैं ताकि मैंने अगर कोई गड़बड़ की है तो पता चल जाए। हाँ 100 बिल्कुल सही है यहाँ पे, और एक बटा तीन into pi into R square यानी 9 हो गया और यहाँ पे 7 आ गया, बिल्कुल सही है। और 7 से 7 कट गया, ये कट गया 3 बार में, 3 इंटू दो छः छः, बिल्कुल सही है। यानी बीच में 44% वेस्ट हो रहा है। तो यहाँ पे इसने ये बोला है कि कितना वुड वेस्ट हुआ, तो 44% वेस्ट हुआ। इसका एक्चुअल आंसर क्या होगा, 44 होगा। ऑप्शंस को आप करेक्ट कर सकते हो, या तो इसको 44 बना लो या फिर ऑप्शन नंबर बी को 44 बना लो। अगर ये सवाल कहता कि कितना वुड यूज हुआ है, कितना परसेंट वुड यूज हुआ है, तो जरूर ऑप्शन नंबर डी 66% हमारा आंसर हो जाता। ठीक है, तो छोटा सा करेक्शन है, आप कर ले। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। देखो अगला सवाल है 188 नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है, a right circular cone and right circular cylinder have equal base and equal height. आपके पास एक कॉन है, ठीक है, और आपके पास एक सिलेंडर है।
दोनों की हाइट इक्वल और दोनों की बेस रेडियस इक्वल, ये है, सही है। आगे कह रहा है if the radius of the base and height are in the ratio five is to twelve, और रेडियस एंड हाइट का रेशियो आपको दे रखा है फाइव एज टू ट्वेल्व है, तो आपको फाइंड करना है then the ratio of total surface area of the cylinder to that of cone. तो टोटल Surface Area का रेशियो कितना होगा ये आपको फाइंड करना है, किसका, कॉन का और सिलेंडर का और कॉन का, सिलेंडर डिवाइडेड बाई कॉन, ये कह रहा है आपको। तो सिलेंडर का टोटल Surface Area, देखो इस चीज को ध्यान से पढ़ना, टोटल Surface Area केवल कर्व्ड Surface Area नहीं, टोटल Surface Area कितना होगा, सिलेंडर का टोटल Surface Area कितना होता है, तो कर्व्ड सरफेस भी काउंट होती है और ऊपर वाला और नीचे वाला सर्कल भी काउंट होता है, यानी two pi r h plus two pi r square. पहले हम डिस्कस कर चुके हैं सारा फॉर्मूला ये। अब यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिखूंगा क्या आएगा, two pi r into r plus h. Two pi r को मैंने क्या कर लिया, कॉमन ले लिया। और नीचे कॉन के टोटल Surface Area की बात करें तो देखो curved surface area pi r l होता है, इसके अंदर हम एक बार बेस को भी और ऐड करेंगे तो पाई आर एल के अंदर पाई आर स्क्वायर बेस को भी ऐड करोगे, पाई आर को आप कॉमन ले लोगे, अंदर कितना आएगा एल प्लस आर आएगा, तो वो यहाँ पे लिख लो, तो कितना आएगा, यहाँ पे आएगा, देखो यहाँ पे आ गया मेरे पास pi into r into l plus r, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पर पाई आर से पाई आर कट गया, कितना रहेगा दो का दो। बाकी वैल्यूज कैसे रखेंगे, अब देखो चूंकि ये पाँच है ये बारह है तो ये तेरह होगा, स्लैंट हाइट कितनी होगी थर्टीन होगी, फाइव ट्वेल्व थर्टीन ट्रिपलेट बनता है। सिर्फ रेशियो वाइज बात चल रही है, पाँच बारह तेरह, सिर्फ एक रेशियो, एक्चुअल वैल्यू नहीं है। आप यहाँ पर रख सकते हो इनको, एक्चुअल वैल्यू भी मान सकते हो, क्योंकि वैसे भी जो कॉन्स्टेंट आप असाइन करोगे साथ में वो कटेगा, तो डायरेक्ट भी लिख सकते हो। तो आर और एच दोनों का सम कितना आएगा सत्रह, और एल और आर, आर कितना था पाँच, एल कितना है थर्टीन, पाँच और थर्टीन कितने हो गए अठारह, यहाँ पे लिख लो अठारह, काट लो इसको नौ बार में कट गया, कितना आ गया सत्रह बटा नौ आ गया, सत्रह बटा नौ आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि a conical cavity is drilled into a circular cylinder of 15 centimetre height and 16 centimetre base diameter. The height and base diameter of the cone are same as that of the cylinder. मतलब क्या हुआ कि आपके पास एक सिलेंडर है कुछ इस प्रकार से, आपने क्या किया सिलेंडर के अंदर एक कॉन को ड्रॉ किया, कॉन को ड्रिल किया, खोदा आपने इसके अंदर, बिल्कुल उतनी ही हाइट का और उतनी ही बेस डायमीटर का जितना इस सिलेंडर का बेस डायमीटर एंड हाइट है, ठीक है। तो वो कुछ इस प्रकार से बन के आएगा आपके सामने, रेड कलर से जो बना रहा हूँ, ठीक है। ये इसका टॉप होगा और ये कुछ इस प्रकार से बन के आएगा। आप देख सकते हो डायमीटर या फिर आप बात करो रेडियस की, तो दोनों के रेडियस एंड डायमीटर दोनों इक्वल होंगे। अब डायमीटर कह रहा है सिक्सटीन है तो फिर रेडियस कितनी होगी आठ, हाइट कितनी है फिफ्टीन है, हाइट कितनी है फिफ्टीन है, यहाँ पे हमने लिख लिया फिफ्टीन।
चलिए ये लिख लिया 15। आपको कह रहा है determine the total surface area of the remaining solid. तो जो सॉलिड पीछे बच गया उसका टोटल Surface Area कितना होगा ये आपको ज्ञात करना है। अब आपने क्या किया, जब इसमें से, जब आपने इसमें से इस कॉन को बाहर निकाला तो बीच में तो होलो कैविटी बन गई, एक जगह बन गई, खोखला हो गया वो तो बीच में से। तो जो एरिया कंसिडर करेंगे हम यहाँ पे एरिया फाइंड करते टाइम, वो क्या होगा, एक तो पूरा का पूरा बेस होगा, है ना, एक तो पूरा का पूरा बेस होगा जिसको हम कहेंगे पाई आर स्क्वायर, है ना। इसके अलावा क्या होगा, एक होगा कर्व्ड सरफेस, क्या होगी कर्व्ड सरफेस, बाहर वाली पूरी की पूरी होगी, और वो कितनी होगी, वो होगी टू पाई आर एच होगी, सही है। कर्व्ड Surface Area कितना होता है, टू पाई आर एच होता है सिलेंडर के लिए। इसके अलावा बीच में जो होलो कैविटी आपको दिख रही है, वो होलो कैविटी में जब आप ऊपर से देखोगे आपको सिर्फ ये पोर्शन दिखेगा, ये जो कॉन का कर्व्ड सरफेस है वो दिखेगा, बाकी ऊपर से तो वो खुल गया, वो ऊपर से तो कुछ है ही नहीं, हवा है खाली। अब सिर्फ वो कॉन का जो कर्व्ड एरिया है वो आपको दिखेगा, उसको आप क्या लिखोगे, पाई आर एल लिख दोगे। यहाँ पे क्या आ जाएगा, पाई आर एल। सारी वैल्यूज इसके अंदर रख दो और फाइनल आंसर की तरफ पहुंच जाओ, ठीक है। तो कितना आएगा यहाँ पे अगर हम देखें तो पाई तो सब में कॉमन आ रहा है, एक बार आप पाई को तो ले लो कॉमन, बाकी आर स्क्वायर आठ का स्क्वायर कर लो सिक्सटी फोर, ठीक है। पाई कॉमन ले लिया तो two into R into H. अब टू इंटू आर अगर आप करते हो तो कितना आएगा सिक्सटीन, एंड सिक्सटीन इंटू फिफ्टीन अगर आप कर लेते हो तो कितना आएगा सोलह पंजे अस्सी, यहाँ पर आएगा आठ और फिर कितना हो जाएगा चौबीस, दो सौ चालीस। और प्लस आगे पाई तो बाहर चला गया, इसके अलावा एल कितना है, सॉरी आर कितना है आठ, और एल हमारा कितना आएगा, तो एल हम देख सकते हैं एल आ जाएगा सत्रह, ठीक है, क्योंकि ये पंद्रह है ये आठ है, तो ये जो स्लैंट हाइट है वो कितनी आएगी, सत्रह आएगी। आठ पंद्रह और सत्रह ट्रिपलेट होता है हमारे पास, तो ये सत्रह आ गया। सत्रह इंटू आठ कर लो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास एक सौ बीस और सोलह, एक सौ छत्तीस आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पर, कितना आ गया एक सौ छत्तीस। इन सबको हमें जोड़ना है, ठीक है। तो इन दोनों को जोड़ा, ये हो गया दो सौ और ये दो सौ चालीस कितना हो गया चार सौ चालीस, और ये पाई का पाई, तो फोर फोर्टी पाई, ये क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर, यानी ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। तो I hope अच्छे तरीके से सारे सवाल आपको समझ में आ रहे हैं, बिल्कुल आराम आराम से हम सवाल कर रहे हैं, उम्मीद है आप भी मेरे साथ साथ सारे सवालों को ट्राई जरूर कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। वन नाइनटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि the radius of base and height of a metallic solid cylinder are R and six centimetre respectively. Cylinder की बेस रेडियस एंड हाइट आपको दे दी। It is melted and recast into a cone of same radius and what will be the height of cone. Same radius वाला आपने कॉन बनाया, हाइट चेंज हो गई, हाइट कितनी है गई तो ये आपको फाइंड करना है। वॉल्यूम तो इक्वल होगा, volume of cylinder will be equal to volume of cone.
फॉर्मूला लगा देंगे वन अपॉन थ्री, हाँ सॉरी सिलेंडर का फॉर्म, फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, तो pi into R square, R की जगह लिख लो R square into H, H की जगह क्या आएगा, तो एच कितना है सिक्स है, तो यहाँ पे लिख लो सिक्स, और इक्वल में one by three into pi into R square, R तो कह रहा है सवाल देखो सेम है तो आर का स्क्वायर सेम रहेगा, इंटू एच कितना है नहीं पता तो इसको एच को हमने एच लिख दिया। यहाँ पर आप देखोगे पाई आर स्क्वायर से pi R square H, pi R square से पाई आर स्क्वायर कट गया, ये तीन जब इस तरफ आएगा तो छः इंटू तीन कितना हो गया अठारह, यानी आपको स्मॉल एच जो कि कॉन की हाइट है कितनी आ गई अठारह सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर आ गई, मतलब ऑप्शन नंबर बी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं next question twenty one ninety one, sorry one ninety one number सवाल क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि a solid metallic right circular cylinder of base diameter 16 centimetre and height 2 centimetre is melted and recast into right circular cone of height 3 times that of the cylinder. Find the curved surface area of the cone. Curved surface area कितना होगा कॉन का, ये आपको फाइंड करना है, यानी पाई आर एल फाइंड करना है। अब आर और एल है कितना ये पता होगा तो हम पाई आर एल फाइंड कर पाएंगे। उसके लिए हम चलेंगे वॉल्यूम के बारे में। वॉल्यूम क्या कह रहा है, अब आपने सिलेंडर से कॉन बनाया है, इसका मतलब वॉल्यूम तो दोनों का इक्वल ही होगा। Volume of the cylinder will be equal to volume of cone. और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, pi R square H. R square यानी देखो डायमीटर अगर 16 है तो रेडियस कितनी होगी 8, और 8 का स्क्वायर करोगे कितना आएगा 64, तो पाई आर स्क्वायर एच की जगह क्या करोगे 2, सही है। और आपने जो कॉन बनाया उसका फॉर्मूला क्या लगाओगे वॉल्यूम का, one upon three into pi into R square. अब आर कितना है, आर के बारे में यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है, तो एक बार के लिए आर का आर ही रहने देते हैं, इंटू एच। एच के लिए जरूर कह रहा है कि हाइट 3 टाइम्स कर ली, जो सिलेंडर की हाइट थी ना उसका आपने 3 टाइम्स कर लिया, सिलेंडर की हाइट 2 थी, 3 टाइम्स कर लोगे तो हाइट कितनी हो गई इसकी 6 हो गई। यहाँ से आप क्या करोगे, आर फाइंड करोगे। अब आर फाइंड कर लोगे वो हम यहाँ पे रख लेंगे, एल भी फाइंड कर लेंगे, क्योंकि एच कितना है कॉन के लिए, कॉन के लिए हाइट कितनी है 6 है, ये हमें पता है। इसको सॉल्व करते हैं पहले, तो पाई से पाई कट गया, इसको अगर आप काटोगे दो बार में कट गया, और 2 से इसको काट लो। आर स्क्वायर बराबर 64 है, इसका मतलब आर की जो वैल्यू है वो कितनी है 8 है। यहाँ पे अगर हम वैल्यू रखें तो बाईस बट्टा सात, ठीक है, इंटू यहाँ पे है 8, यहाँ पे लिख लिया हमने 8, और एल कैसे निकालेंगे तो रेडियस देखो हमारे पास पड़ी है 8, हाइट कितनी है 6, तो ये कितना आएगा 10 आएगा, क्योंकि 3 4 5 ट्रिपलेट बन रहा है ना, 3 4 5 डबल डबल डबल, ठीक है, यहाँ पे कितना आ जाएगा 10। इसको सॉल्व कर लेते हैं, फाइनल आंसर आ जाएगा। मल्टीप्लाई कर लेंगे 16, यहाँ पर आएगा 1, 16 और 1 17 और पीछे 0 है, डिवाइडेड बाई 7। डिवाइड लगाया तो दो बार में जा रहा है 14 तक, 3 आगे भेज दें तो 5 बार में जा रहा है 35 तक, एक आगे भेज दूं, ठीक है, तो दो बार में जा रहा है, यानी 252 मिल रहा है अप्रोक्सीमेटली, 252 एग्जैक्ट मिल गया हमें 252। वापस चेक भी कर लेते हैं, 7 से काटा देखो 14 तक दो बार में कट गया, तीन आगे भेज दिया तो पाँच बार में कट गया। उसके बाद अगर एक आगे भेज दूंगा तो एक बार में कटेगा। मैं इसको पाँच समझ के दो बार में काट लिया मैंने, यही मैं कह रहा था अलग पूरा कैसे कट गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार में कटेगा और फिर पॉइंट दो आ जाएगा, तो two five one point two centimetre square, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर इस सवाल में। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। इस वीडियो का लास्ट सवाल है ये, तो आप फटाफट से इसको भी देख लीजिए, ट्राई कर लीजिए अच्छी तरीके से। सवाल आपको कह रहा है a right circular cylindrical vessel is full of water. एक सिलेंड्रिकल वेसल है, पूरी तरीके से पानी से भरा है। How many right cones having the same radius and height as those of right circular cylinder will be needed to store that water. आप बड़े से सिलेंडर में से पानी को छोटे छोटे से कॉन्स के अंदर डाल रहे हो, तो कितने कॉन की आपको जरूरत पड़ेगी जिसकी रेडियस एंड हाइट जो है वो क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर की अगर बात करूं तो volume of cylinder will be equal to number of cones into volume of one cone, है ना, सही है। मान लिया दस कॉन बने या फिर एन कॉन बने, एक कॉन के वॉल्यूम के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा तो टोटल वॉल्यूम के इक्वल आ जाएगा, जो कि सिलेंडर का वॉल्यूम है। आप फॉर्मूले लगा लो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ पर एन का एन रहने दो, इसका वॉल्यूम क्या होता है one upon three pi r square h. R R और एच एच सारी चीजें सेम रखी क्योंकि सवाल कह रहा है रेडियस एंड हाइट सब कुछ सेम है। आप देख सकते हो पाई आर स्क्वायर एच से पाई आर स्क्वायर एच कट गया, ये तीन जब इस तरफ आएगा तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई। एन की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई, तीन आ गई। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। और वैसे ही सवाल का आंसर आपको देखते ही टिक लगाना है, ऑप्शन नंबर बी होगा। क्यों होगा? क्योंकि सवाल कह रहा है रेडियस और बेस हाइट सेम है, और अगर रेडियस और हाइट सॉरी सेम है, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर तीन कॉन बनेंगे। क्यों? क्योंकि जब मैंने कॉन का बेसिक आपको बताया था तभी मैंने आपको बोल दिया था कि एक कॉन जो है वो कैसे बनता है, सिलेंडर का वन थर्ड करने पर बनता है, है ना, सिलेंडर का वन थर्ड करने पर बनता है। इसीलिए आप देख सकते हो कि जो कॉन का फॉर्मूला होता है ना, वो volume of cylinder divided by three होता है। ये इसी वजह से फॉर्मूला आया है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो आप एक सिलेंडर बनाओ और आप एक कॉन बनाओ तो आप देखोगे तीन इक्वल पोर्शन आपको मिलके आ रहे हैं, एक तो ये कॉन, एक ये वाला और एक ये वाला, तीन इक्वल हिस्से आ रहे हैं, ठीक है। इसलिए कहता है one third of cylinder is a cone, ठीक है। तो ये था हमारा 192 नंबर क्वेश्चन। इसके आगे की जो सवाल है वो हम करेंगे अगले पार्ट्स के अंदर। आप बने रहिए, पूरे पूरे वीडियो देखिए, एक एक सवाल मेरे साथ साथ ट्राई करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.